Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी करेले प्याज की सब्जी और इस तरीके से करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। karele ki sabji बनाने के लिए हमने लिए हैं 500 ग्राम करेले। करेले को हमने पानी से अच्छे से धो लिया था। इसके बाद अब हम करेले को छील लेंगे। तो एक छीलने की सहायता से हमें इसके एकदम पतली पतली स्किन निकालनी है। तो देखिए इस तरह से हम सारे ही करेले छील के तैयार कर लेंगे। यहाँ पर करेले भी मैंने छील लिए हैं और चार पांच प्याज लिए हैं, उन्हें भी हमने छील के तैयार किया है। अब हम क्या करेंगे कि करेले को कट करेंगे। आप चाहें तो गोल गोल स्लाइस में कट कर लीजिए या इस तरह से पहले लंबाई में कट कर लीजिए। और मैं यहाँ पर इसकी पतली पतली इस तरीके से स्लाइस में चार टुकड़े में ऐसे कट कर रही हूँ। ये देखिए फिर से बीच से कट करेंगे। आप अपने पसंद के हिसाब से करेले को काट सकते हैं। अगर करेले के बीज हार्ड हो और आपको बीज ना पसंद हो तो आप बीज निकाल दीजिएगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि इन करेलों के बीज सॉफ्ट थे तो हमने नहीं निकाले हैं और प्याज को भी हमने काट के तैयार कर लिया है। अब गैस में हमने एक कढ़ाई रखी है, इसमें हम तेल डालेंगे। तो लगभग चार से पाँच चम्मच के जितना इसमें तेल जाएगा। तेल थोड़ा सा ज़्यादा जाता है करेले में। यहाँ पर मैं इसमें दो चुटकी हींग डालूंगी और एक चम्मच मैंने इसमें सौंफ डाला है और एक चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे, या जीरा आप आधा चम्मच भी डाल सकते हैं। हल्का सा भूनेंगे, इसके बाद हम करेले डाल देंगे। तो ये कटे हुए करेले हमें पहले डालने हैं। तो करेले डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हमें करेलों को अच्छे से भूनना है। करेले जितने अच्छे से भुनते हैं इनकी जो कड़वाहट है बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है। तो करेले को अच्छे से भूनना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अगर करेले अच्छे से नहीं भुनेंगे तो आपकी जो करेले हैं वो कड़वे बनेंगे। तो इस तरह से ढक दीजिए जिससे कि करेले सॉफ्ट भी हो जाएंगे और बढ़िया से भुन भी जाएंगे। बीच-बीच में आपको इसे ढक्कन हटा करके इस तरह से चलाते रहना है और चलाते हुए इसे अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका लीजिए। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच नमक, या नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा। अभी हमें सिर्फ इसमें हल्दी और नमक ही डालना है और कोई भी मसाले हम नहीं ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और वापस फिर से हम इसे ढक करके चार से पाँच मिनट तक बीच-बीच में चलाते हुए पका लेंगे। तो ये देखिए चार पाँच मिनट तक मैंने इसे कुक कर लिया है। आप देख सकते हैं करेले जो हैं वो अच्छे से भुन गए हैं, जैसा कि आप इनके ऊपर के जो ब्राउन स्पॉट देख पा रहे होंगे। अब इस स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे प्याज। अब प्याज डाल के हम अच्छे से मिक्स करेंगे। करेले को पहले पका लेंगे क्योंकि जो प्याज है उसे सॉफ्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, जल्दी से प्याज सॉफ्ट हो जाती है। तो चाहे तो आप इसे थोड़ा ढक के भी पका सकते हैं या इस तरह से खुले में भी पका सकते हैं। जब प्याज सॉफ्ट हो जाएगी हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे, मिला देंगे अच्छे से।
ये देखिए, इस तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे आमचूर का पाउडर। तो ये छोटा चम्मच है तो मैं इसमें दो छोटे चम्मच आमचूर पाउडर डाल रही हूँ और इसी के साथ साथ हम इसमें डालेंगे गुड़। जी हाँ, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। गुड़ डालने से जो करेले हैं वो बहुत ही टेस्टी बनते हैं, साथ ही साथ इनकी कड़वाहट भी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। गुड़ की जगह आप चीनी भी डाल सकते हैं, बट अगर आपको गुड़ या मीठा कुछ नहीं पसंद है तो आप इसे बिना गुड़ या चीनी डाले भी बना सकते हैं। बस करेले को इस तरह से बीच-बीच में चलाते हुए 10 से 12 मिनट तक अच्छे से भुनने दीजिए। गुड़ के साथ जब ये अच्छे से भुनते हैं तो ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आप एक बार इस तरीके से करेले प्याज की सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा। I am sure ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी।